हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? I hope आप बढ़िया ही होंगे। तो यहाँ पे आज इस वीडियो के अंदर हम Unboxing और Review करने वाले हैं रत्ना टॉयज़ की तरफ से बनाया हुआ बहुत ही इंटरेस्टिंग और ब्रांड न्यू एक प्रोडक्ट जो कि रिसेंटली अभी लॉन्च हुआ है। और ये जो है इसका नाम है मिसाइल लॉन्चर। तो यहाँ पे आप गलत मत समझिएगा कि रत्ना टॉयज़ ने जो है चाइना पे फोड़ने वाला मिसाइल लॉन्चर बनाया है, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक खिलौना है, बच्चे जो है इसको इंडोर आउटडोर खेल सकते हैं। और एकता टॉयज़ जो है उसने भी इस तरीके का एक खिलौना बनाया था जिसका नाम था जंपिंग रॉकेट। ओके, तो उसके उसमें जो कंसेप्ट था वही कंसेप्ट पे बनाया हुआ ये एक बहुत ही मतलब इंटरेस्टिंग एक खिलौना है। और आप चाहें तो मे भी जो है इसको डीआईवाई भी बना सकते हैं अपने घर पे। उसको हम बाद में देखेंगे कैसे बनाया जा सकता है, क्या है क्या नहीं है। और ये जो है इसकी प्राइस है चार सौ रुपये। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी हाइट मतलब काफ़ी लंबा है। जो पिचकारी आती है ना हमारी होली पे खेलने वाली लंबी लंबी वाली, उसके उसके जैसा बहुत ही काफ़ी लंबा ये जो है आपको देख सकते हैं। मतलब अप्रोक्सीमेटली मुझे लग रहा है कि मे बी जो है ये तीन फीट लंबा है। तो इसको जो है हम खोल के एक बार देख लेते हैं कि इसके अंदर जो है आ, किस तरीके का मटेरियल है। और मतलब बक्सा भी काफ़ी बड़ा है। तो इसको आप अपने बच्चों को आ, या तो अपने भांजे भतीजियों को जो है गिफ्ट में दे सकते हैं। Diwali, Dussehra, Navratri, Janmashtami, Christmas, new year पे काफ़ी मतलब बच्चे जो है खुश हो जाएंगे। तो इसको जो है हमने अभी खोल लिया है। तो थोड़ा सा जो है मैंने कैमरा एंगल को चेंज कर दिया है। अब देखते हैं इसको खोल के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी साइज़ कितनी है, क्या मतलब इसका मतलब आउटलुक है। बक्सा भी काफ़ी मजबूत आता है। तो यहाँ पे जो है मैं अभी थोड़ा बहुत समझा रहा हूँ कि भाई इसको जो है कैसे खेलना चाहिए। वैसे जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये चाइना पे फोड़ने वाला नहीं है। बच्चे जो है इंडोर में खेल सकते हैं और मज़े ले सकते हैं ये खिलौने का। और एयर प्रेशर के ऊपर से जो है एयर प्रेशर जनरेट करके जो है, जैसे कि हम टायर में हवा भरते हैं और टायर की ट्यूब होती है वो एयर प्रेशर से मतलब उसमें हवा भर जाती है। तो सेम कंसेप्ट पे ये वाला खिलौना भी जो है बनाया हुआ है। तो चलिए इसको जो है मैं खोल लेता हूँ। वाह, लुक एट this. तो ये जो है फोम से बनाया हुआ इसका जो है मतलब जो मतलब रॉकेट है वो फोम से बनाया हुआ है। और लॉन्चर जो है वो पूरा प्लास्टिक और हार्डबोर्ड जो होता है ना उससे बनाया हुआ, उसके कॉम्बिनेशन से बनाया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, नज़दीक से भी थोड़ा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो बाहर का आपको जो हिस्सा दिख रहा है वो वाला कार्डबोर्ड से बनाया हुआ है। और ऊपर का जो हमारा रॉकेट है वो जो है फोम जो आता है और अपना क्या बोलते हैं कि वाटर फिल्टर होता है ना, सिंपल वाटर फिल्टर, उसमें भी जो फिल्टर आता है वो इसी फॉर्म से बनाया हुआ होता है। तो मे बी आप वो ख़रीद के अपना डीआईवाई बना सकते हैं रॉकेट लॉन्चर। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी इसकी हाइट है और बहुत ही मतलब इसका अट्रैक्टिव लुक है।
ठीक है ना। तो इसको जो है आप इस तरीके के पार्क में जाके, ओपन स्पेस में जाके आराम से खेल सकते हैं। बच्चे जो है बहुत ही मज़े लेके खेलेंगे, उसकी फ़िज़िकल एक्टिविटी भी हो जाएगी और उनको जो है मज़ा भी आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ऊपर ऊपर का जो है नियॉन कलर का पार्ट है ना, वो प्लास्टिक का है और ग्रीन कलर का जो इसका बॉडी पार्ट है वो पूरे का पूरा जो है वो कार्डबोर्ड से बनाया हुआ है। और ये आप देख सकते हैं हमारा रॉकेट जो है वो पूरा सॉफ्ट फॉर्म जो आता है उससे बनाया हुआ है। और उसको जब हम ये जो पूरा जो मैं अभी निकाल के दिखाया ना वो प्लास्टिक का है और उसके बाहर का जो है वो कार्डबोर्ड शीट से बनाया हुआ है। तो इस तरीके से जो है इसको प्रेशर करके जो है छोड़ना होता है। तो इसको एकदम से फिट कर देना है। तो ये इतना फिट होना चाहिए कि एयर नहीं निकलनी चाहिए। तो जो जब आप डीआईवाई भी बनाए ना तो उसमें वो आपको ध्यान में रखना है। तो इसको जो है मैं आपको छोड़ के एक बार दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम इस तरीके से पूरा का पूरा निकाल के छोड़ेंगे। तो ये अप्रोक्सीमेटली जो है तीस फीट तक जाता है और मतलब ये हमने अभी जो है ज़मीन के लेवल पे छोड़ा है। इसको जो है हम हवा में भी छोड़ सकते हैं, वर्टिकली, हॉरिजॉन्टली, डायगोनली, कैसे भी चाहे छोड़ सकते हैं। एक बार और ट्राई करते हैं। वाह, ओके। तो यहाँ पे एक ध्यान रखना है कि जब भी आप इसको छोड़ रहे हो तो ये ऊपर का जो पार्ट है ना वहाँ पे आप अपनी उंगलियाँ ना रखें, वहाँ पे आपकी उंगलियाँ जो है थोड़ी सी इंजर्ड हो सकती है। थोड़ा सा ग्रिप जो है बाहर की तरफ रखें, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप इससे खेल सकते हैं, मज़े ले सकते हैं और बच्चे आमने सामने जो है उसको एक दूसरे पे फायर करके भी जो है मज़े ले सकते हैं।
નજીક આવતા રહ્યો.
वाह, बहुत काफ़ी दूर तक चला गया। वैसे आपको शायद दिखेगा नहीं बट काफ़ी दूर है, यहाँ तीस फीट के आसपास है। तो अभी जो है मैं चल के जा रहा हूँ, फिर आप देख सकते हैं कितना दूर है ये। अब वहाँ से मैं ट्राई करता हूँ छोड़ने के लिए। ऐसे आ, हमने इसके पहले जो एक थर्मोकोल के थर्मोकोल का जो फोम वाला प्लेन आता है उसको कैसे छोड़ना है, आ, उसको कैसे मतलब थ्रो करना है, उसके ऊपर वीडियो बनाया था। वो जितना दूर जाता है उस मतलब उसके कंपेयर में ये इतना दूर नहीं जाता है, बट फिर भी जो है बहुत ही मतलब इंटरेस्टिंग है। तो इसकी जो है प्राइस है चार सौ रुपये और मतलब इसको जो है आप लोकल स्टोर से भी ख़रीद सकते हैं और चाहे तो आप जो है इसको ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। तो इसकी बेस्ट बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और इनकेस अगर आप कहीं से नहीं ख़रीद पा रहे हैं ना तो आप आ, हमसे भी ऑर्डर करवा सकते हैं, बट आपको चार सौ रुपये प्लस डिलीवरी चार्जेस जो है एडवांस में पे करने पड़ेंगे पेटीएम के ज़रिए। कैश ऑन डिलीवरी नहीं होगा, आ, तो यहाँ पे उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो है बक्सा बहुत ही बड़ा है और अभी थोड़ा सा नज़दीक से हम इसको मैं छोड़ के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कि ग्रिप जो है कैसे करना है। अगर आप नीचे की तरफ अपना हाथ रखेंगे ना तो वो आपको थोड़ा सा लग जाएगा, तो ऊपर की तरफ से ऐसे पकड़ के छोड़ना है। वाह, काफ़ी दूर गया हमारा फोम वाला रॉकेट। रियल रॉकेट नहीं है दोस्तों, ये जो है फोम का रॉकेट है, बच्चे के लिए सेफ है, बच्चे आराम से खेल सकते हैं। किसी के ऊपर छोड़ेंगे, थ्रो करेंगे तो भी उसको भी नहीं लगेगा। मज़े करिए, आराम से खेलिए इससे। तो इसको मैं अलग-अलग तरीके से ट्राई करके आपको दिखा रहा हूँ कैसे छोड़ सकते हैं, कितना ऊपर तक जा रहा है।
तो इस तरीके से बच्चे यहाँ वहाँ घूमते हुए, छोड़ते हुए पार्क में खेल सकते हैं, घर पे भी खेल सकते हैं, एक रूम में से बैठे हुए जो है दूसरे रूम में कुछ फायर करें। हो सके तो कोई चीज़ गिर जाए, ऐसी चीज़ों को जैसे कि फ्लावर पॉट होता है, ब्रेकेबल चीज़ होती है, उसके ऊपर ना छोड़े, वो गिर जाएगा तो फिर टूट जाएगा, इतना ध्यान रखना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग तरीके से मैं छोड़ रहा हूँ, कितनी हाइट पे जा रहा है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अभी कैमरे के सामने मैं छोड़ रहा हूँ। इस तरीके से जो इससे खेल सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार खिलौना लगा है। जंप रॉकेट आई थिंक छः सौ रुपये के आसपास आता है एकता टॉयज़ का, और ये जो है चार सौ रुपये में आपको मिल जाएगा। तो इसके अंदर खाली एक ही ये फोम वाला मतलब रॉकेट आता है, जबकि जंप रॉकेट जो है ना उसके अंदर तीन फोम वाले रॉकेट आते हैं, इसीलिए उसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है। और आप चाहें तो ये जो है मैंने जैसे कि आपको बताया कि ये डीआईवाई भी आप बना सकते हैं और इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। मैं तो मतलब बोलता हूँ पहले आप इससे आराम से खेल लीजिए, फिर इसको डीआईवाई में बनाइए। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है हम इसको देख लेते हैं नज़दीक से। तो ये पूरा जो है मतलब बच्चों को आप खेलने के लिए दे सकते हैं और बच्चे जो है यहाँ वहाँ घूमते हुए इसको खेल सकते हैं और मज़े ले सकते हैं। तो ये जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्लास्टिक का पार्ट है, इसमें कार्डबोर्ड शीट से बनाया हुआ पार्ट है और फोम शीट से बनाया हुआ रॉकेट है, और इसका कॉम्बिनेशन करके जो है आप बना सकते हैं। तो पिचकारी जो होती है ना, मुझे लगता है पिचकारी का यूज़ करके भी जो है आप अपना डीआईवाई रॉकेट लॉन्चर बना सकते हैं, या तो फिर बलून पंप है उससे भी आप बना सकते हैं, या तो हवा पूरने वाला जो है पंप उससे भी बना सकते हैं, और आपका अगर आपके पास अगर वैक्यूम क्लीनर है तो उससे भी आप जो है इस तरीके का रॉकेट लॉन्चर जो है बना सकते हैं। मतलब किसी भी तरीके से बना सकते हैं, बट मेन इसका पर्पज़ यही है कि आपको जो है एयर टाइट जो है इसका रॉकेट बनाना पड़ेगा, जिससे कि हवा का प्रेशर काफ़ी अच्छा है और आपका जो ये रॉकेट है वो बहुत दूर तक जाए। तो यही इसका मेन जो फंडा है, इसको आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो जैसे कि मैंने आपको ग्रिप का भी बताया था, फिर से मैं यहाँ पे आपको एक बार बता रहा हूँ कि हाथ को जो है थोड़ा सा ऊपर रखें, नहीं तो ये थोड़ा सा आपको इंजर्ड कर सकता है, बहुत ज़्यादा तो नहीं। और पूरा इसको जो है आप बाहर एक्सटेंड करें, उसके बाद इसको छोड़ेंगे ना तो काफ़ी दूर तक ये वाला रॉकेट जाएगा।
बहुत ही सिंपल है, इतना कोई इतना हाई फाई भी नहीं है। और अभी ये रत्ना टॉयज़ ने रिसेंटली लॉन्च किया है, तो मतलब बच्चों के अंदर काफ़ी एक्साइटमेंट भी है कि भाई मुझे भी ख़रीदना है और बहुत ही डिमांडिंग प्रोडक्ट है। तो इसको आप जल्दी से जल्दी जो है अपने बच्चों को या तो अपने भांजे भतीजियों को ख़रीद के दे दीजिए, बहुत ही खुश हो जाएंगे और बहुत ही मज़ा भी आएगा उनको, एक फ़िज़िकल एक्टिविटी भी उनकी हो जाएगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग खिलौना यहाँ आपके आपको यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो इस तरीके से जो है सिंपल तरीके से जो है आप खेल सकते हैं। इससे ऊपर छोड़िए, सामने छोड़िए, जहाँ पे भी छोड़ना है छोड़ सकते हैं इसको। तो अगर ये वीडियो जो है ना पेरेंट्स लोग देख रहे हैं तो वो भी जो है एक चीज़ शेयर कर सकते हैं कि भाई बचपन में वो जो है किस तरीके के खिलौने से खेलते थे या तो कौन से खेल खेलते थे, उनकी टॉय स्टोरी क्या है, ये सब चीज़ें जो है वो चाहे तो शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। और उसके अलावा जो है एक और चीज़ शेयर कर सकते हैं कि भाई आपका जो है मंथली या तो ईयरली बजट जो है कितना रहता है, आपके बच्चों के खिलौने पे कितना पैसा जो है आपको खर्च करना पड़ता है, तो आप खर्च करते हैं, वो चाहे तो कमेंट सेक्शन के अंदर शेयर करिएगा। मतलब पाँच साल का अगर बच्चा हुआ है या तो दस साल का हुआ है तो उस टाइम के ड्यूरेशन में जो है आपने कितना खर्चा किया है वो चाहे तो आप शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है ना। तो ये सिंपल सा एक Unboxing था और टेस्टिंग वीडियो भी था। और ये हमारे घर के पास में नज़दीक में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लेस है, ओपन स्पेस, वहाँ पे जाके जो है हमने शूट किया था। तो आप भी जो है अपने बच्चों को इस तरीके की जगह पे लेके जाएं और मतलब बहुत ही मज़ेदार जो है खेल को खेलें और खिलौने से खेलें। आप भी उसके साथ खेल सकते हैं, वैसे ये बच्चे अकेले भी खेल सकते हैं, इसमें और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसको ट्राई करिए, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा। So good bye, have a nice day.